हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So this side Priyanka Khanna, आपकी अपनी बायोलॉजी एजुकेटर। बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं, जैसा कि हमें कमेंट सेक्शन में बच्चों ने कमेंट किया कि मैम zoology से zoology में bsc के बारे में वीडियो बना दीजिए, उसके स्कोप के बारे में वीडियो बना दीजिए। सो, बच्चों आप सबके जो इंटरेस्ट है, जो आप एक्चुअली अपना queries पूछते हो, हमारी कोशिश है हम उसको जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करें। सो, देखिए बहुत अच्छा ऑप्शन होता है कि हम आफ्टर ट्वेल्थ इस इस पर्टिकुलर फील्ड में जाते हैं, that is bsc in zoology करते हैं, ठीक है। सो zoology में होता है, या फिर आप कह सकते हो कि हम बॉटनी, zoology, केमिस्ट्री, ठीक है, जिसको बीजेडसी कहा जाता है। लेकिन अगर आप zoology में ही स्पेशलाइजेशन लेना चाहते हो तो वो भी अपने में एक बहुत ही ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट, एक बहुत ही अच्छा एक फील्ड माना जाता है, ठीक है। सो, अगर हम बात करते हैं इस कोर्स के बारे में, तो इस कोर्स का नाम होता है bachelor of science in zoology, जिसमें कि आपका जो ड्यूरेशन होता है वो होता है थ्री इयर्स का। जो कोर्स होते हैं आफ्टर bsc zoology में वो आपके एमएससी zoology से कर सकते हो आप, ठीक है, पीएचडी कर सकते हो। तो देखिए ये एक अगर ग्रेजुएशन कोर्स है तो उस ग्रेजुएशन कोर्स में अगर आप लाइक zoology से bsc कर रहे हो तो आपको अगर पोस्ट पोस्ट अगर आपको लेना है, that is PG course करना है, आपको पोस्ट ग्रेजुएट करना है, तो आप उसमें एमएससी करोगे, ठीक है। और फर्दर स्टडीज अगर आप करना चाहते हैं तो पीएचडी तक is a very good option for you all, आप पीएचडी कर सकते हो, ठीक है। अब अगर हम उसकी बात करें कि एक्चुअली bsc zoology में पढ़ते क्या है, या bsc zoology ये थ्री इयर्स का जो प्रोग्राम है आपका, इसमें आप क्या-क्या चीज़ें सीखते हो, कौन-कौन से इसमें सब्जेक्ट्स को पढ़ते हो, तो देखिए it's a very interesting actually, ठीक है। सो, जिन बच्चों को zoology में इंटरेस्ट है, अब ध्यान से उसको देखिए कि ये आपका एक थ्री ईयर का अंडर ग्रेजुएट एक प्रोग्राम होता है जो कि आपको इंटेल करता है, इंटेल्स करता है advance study and research. Means आप इसमें एक एडवांस स्टडी कर सकते हो, काफी आगे तक पढ़ाई करके इसमें रिसर्च में आप जा सकते हैं, ठीक है। किसके रिसर्च में? कॉम्पिटिटिव फिजियोलॉजी के बारे में आप पढ़ सकते हो, ठीक, ecology के बारे में, डेवलपमेंट एंड सेल बायोलॉजी के बारे में, vertebrate, invertebrate zoology and the parasitology etcetera, ठीक। अगर हम बात करते हैं जैसे इसमें आपका क्या हुआ सेल बायोलॉजी में, जिसमें आप डीएनए के बारे में पढ़ रहे होते हो, है ना। अगर फिजियोलॉजी की बात करें तो आपका जितना भी सिस्टम्स होते हैं, जैसे nervous system, digestive system, respiratory system, ठीक है, ये सारे सिस्टम फिजियोलॉजी इस पार्ट में पूरी आती है, इसकी डिटेल स्टडी आप करते हैं। It involves the study of the different subject pertaining to the biogeochemical, biochemical genetics, biological control and other special area of research. यहाँ पे आप अलग-अलग सब्जेक्ट, जैसे कि आप जब बायोकेमिकल जेनेटिक्स Biological control, other like जब आप रिसर्च करते हो तो किसी के स्पेशल एरिया से करते हो, है ना। The syllabus entail the study of the morphology, embryology, immunology, ecology and various other courses that build over a period of your degree. मतलब वो तीन साल के दौरान में आप अलग-अलग चीज़ों की डिटेल स्टडी करते हैं, जैसे कि यहाँ पे बता रहे हैं मॉर्फोलॉजी के बारे में, है ना। आप क्या करते हो, एनिमल किंगडम्स पूरे पढ़ते हो, आप पर्टिकुलर सबकी क्या पढ़ रहे हो, आप मॉर्फोलॉजी की कोई कैसा दिख रहा है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ते हो, एम्ब्रियोलॉजी के बारे में पढ़ते हो कि किस तरीके से एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है, immunology के बारे में पढ़ते हो कि कैसे आपके बॉडी इम्यून सिस्टम के लिए वर्क कर रही है, लाइक क्या क्या ऐसी सेल्स हैं, कैसे हमारी बॉडी एक डिजीज रेजिस्टेंट होती है, ठीक है। सो वो immunity के बारे में आप कह सकते हो पूरी एक डिटेल स्टडी करते हो। ecology, इन्वायरमेंट और आपके बीच का जो एक रिलेशन है उसमें कैसे क्या पढ़ाई करते हैं, ecology के बारे में आप पढ़ाई करते हो। सो, इन तीन साल के कोर्स की अगर हम बात करें और अगर आप एमएससी करते हो तो आप उन्हीं चीज़ों में और एडवांस पढ़ते हो, पीएचडी करते हो तो पर्टिकुलर किसी एक चीज़ को लेके उसके बारे में पूरी रिसर्च करते हो। सो, बच्चों आप ये कह सकते हो कि इस पर्टिकुलर फील्ड में जाके आप कई चीज़ों के बारे में एक डिटेल स्टडी करते हो, है ना। जो चीज़ें आप ट्वेल्थ में पढ़ते हो, अब ट्वेल्थ में आपको लेट से कि अगर हम बात करते हैं इलेवेंथ में आपने फिजियोलॉजी पढ़ी, अब फिजियोलॉजी में आपको बहुत इंटरेस्ट आ रहा है तो आप यहाँ पे इस लाइक zoology को जब कोर्स करते हो, bsc करते हो, तो उन सारी चीज़ों की आप और भी डिटेल स्टडी करने लगते हो, ठीक है। सो ये एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जिन लोगों को zoology में काफ़ी इंटरेस्ट है। क्लियर बच्चों? फिर अगर हम बात करते हैं, ये आपका जो एक zoology एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, यहाँ पे ऐसे साइंस की फील्ड है जिसमें आप एनिमल की स्टडी करते हो, एनिमल किंगडम की, as well as its evolution, कि वो किस तरीके से इवोल्यूशन हुआ, ठीक है। क्लासिफिकेशन, उनको कैसे कैसे हम सेग्रीगेट करते हैं, उसके हैबिटेट कहाँ कहाँ वो रहते हैं, उनका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, embryology, physiology, जेनेटिक्स, ये सारी चीज़ें आप पढ़ते हो। जेनेटिक्स जो कि उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप उसकी जेनेटिक्स मतलब उसके जीन्स में क्या वेरिएशंस हो रहे हैं, ये सारे जीन्स या इन सारी चीज़ों के बारे में आप पढ़ाई करते हो, ठीक। So the facets of diversity, the existence of life and the extinct species will be tackled in this course. कि कैसे एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, स्पीशीज कैसे एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, ठीक है, उनका एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ, ये सारी चीजें आप कह सकते हो, इवोल्यूशन जिसकी आप पढ़ाई कह सकते हो वो भी आप इसमें करते हो। The entire fauna are about the study of individual animal and their morphology to the molecular level as well as their conservation and the care. Clear बच्चों? So It also emphasize the environmental effect, आपके इन्वायरमेंटल इफेक्ट के बारे में भी पढ़ाई किया जाता है along with the interaction with the animal and the human, plant and the non living environment के साथ उसका किस तरीके का एक इंटरेक्शन है। सो, बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे करना तो चाहते हैं कि हमें bsc करना है zoology में, लेकिन उनको पता नहीं होता है कि इस bsc zoology में, या फिर आप कह सकते हो कि zoology में जब आप स्पेशलाइजेशन करते हो पता नहीं होता कि हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़ने को मिलती है। बहुत ऐसे जेन्युइन क्वेरीज होती है, बहुत एक जेन्युइन आपके डाउट्स होते हैं। सो, देख लीजिए आपके सामने ये सारी चीज़ें बता दी कि आपको एक्चुअली इसमें पढ़ना क्या-क्या होता है, ठीक है। अब बात आती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो बच्चों 10+2 क्वालिफिकेशन किसी रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज यूनिवर्सिटी से, ठीक है, स्कूल से, और equivalent with the minimum qualifying marks, ठीक। To get admission in bsc Zoology in India, you might be required to qualify exam depending upon the university you are applying for. मतलब आपको किस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो उसके पर्टिकुलर एग्जाम्स आपको क्या करने होंगे, क्लियर करने होंगे। साथ ही साथ आपको कुछ certified copies of your academic transcripts along with other necessary documents, means जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे वो तो आपको देने ही देने हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपको 10+2 क्वालिफाइड आप होने चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद आता है बहुत इंपॉर्टेंट कि मैम टॉप zoology कोर्सेज, कह सकते हैं कि अगर आपको bsc in zoology करना है तो टॉप कोर्सेज क्या क्या है उसमें, सॉरी टॉप कॉलेजेस कौन कौन से हैं। तो देखिए मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज आपका चेन्नई, ठीक है, Mirinda House University of Delhi, Lovely Professional University Punjab, Aligarh Muslim University, Banaras Hindu University, JNU हो गया, रामजस कॉलेज हो गया, जोसेफ कॉलेज हो गया, MG science Ahmedabad, Gargi college University of Delhi हो गया, ठीक है। सो, बहुत ढेर सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे, तो हमने कुछ कॉलेजेस के आपके नाम दे दिए हैं। अब बात आती है कि bsc किया आपने, फिर उसके बाद एमएससी करते हो, है ना, एमएससी करने के बाद आप पीएचडी करते हो अगर आपको इंटरेस्ट है तो। सो, बच्चों एमएससी के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा ये भी आप समझ लो। अभी candidate must have pass bsc, आप जब bsc करोगे तभी आप एमएससी के लिए एलिजिबल होगे, ठीक है। Candidate who have passed allied medical science, bio life science are also eligible to apply. They are also required a minimum 50%, 50% आपके पास क्या होना चाहिए, 50% एटलीस्ट आपके पास bsc में होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बच्चों ने पूछा कि bsc zoology के पास हमारे पास कौन-कौन से जॉब ऑप्शंस होते हैं, मीन्स आपको क्या जॉब प्रोफाइल मिलती है। हम्म, इकोलॉजिस्ट आप बन सकते हो। देखो जो जो आप उसमें पढ़ाई कर रहे हो तो उसमें स्पेशलाइजेशन करोगे तो आपको पर्टिकुलर ये प्रोफाइल्स मिलती हैं। Nature conservation officer, environmental manager, ठीक है, zoo curator, veterinary doctor, animal educator, nutrition specialist और एमआर, ये आपको जॉब प्रोफाइल्स मिलती हैं। साथ ही साथ लैब टेक्नीशियन, ठीक है, teacher, researcher, project scientist, JRF, senior project associate, medical coding, junior research officer, eco toxicologist, ठीक है। अब देखिए ये नहीं है कि सिर्फ bsc के बाद ही आप बन जाओगे, आपको उसके लिए अच्छी डिग्रीज लोगे तो आपको और अच्छे ऑप्शंस मिलते हैं, ठीक है। सो, जैसे कि अगर हम जे आर एफ की बात करते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, लाइक जब आप पी एच डी के रिसर्च की तरफ जाते हो तो आपको bsc, एमएससी, उसके बाद आपको कुछ कॉम्पिटिटिव पेपर्स को निकाल के फिर आप उसमें एंट्री पा-, पाते हो। लेकिन उन सब का जो पहली सीढ़ी है वो आपकी क्या है, पहली सीढ़ी है कि आपके पास ट्वेल्थ में सब्जेक्ट होना चाहिए बायोलॉजी, साथ ही साथ आपकी पहली सीढ़ी है कि आपकी ये अंडर ग्रेजुएट zoology आपके पास सब्जेक्ट होना चाहिए। सो, ये एक ऐसी बात है कि जब आप फर्स्ट सीढ़ी में वो सब्जेक्ट को लेके चलोगे तभी आप नेक्स्ट पार करके फाइनली फिर आपके पास ये जॉब ऑफर मिल सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। फिर उसके बाद हम बात करते हैं टॉप रिक्रूटर्स। आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जा सकते हो, एनवायरमेंटल एजेंसीज में जा सकते हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज जहाँ पे आप प्रोफेसर बन सकते हैं, बायोटेक्नोलॉजिकल, फार्मास्यूटिकल, इकोलॉजिकल फील्ड, ये सारे आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। सो, बच्चों ये तो रही बात कि हमारे पास क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज होती हैं। सो, देखिए जिस तरीके से bsc zoology होता है, सिमिलरली आप कह सकते हो कि आपने स्पेशलाइजेशन किया बॉटनी में किया, तो सिमिलरली एमएससी हम करते हैं। तो कहने की बात है कि अगर आपको zoology में इंटरेस्ट है, ठीक है, एनिमल्स में इंटरेस्ट है, तो आप बेशक इस फील्ड में जा सकते हैं। लेकिन फिर से वही बात कि जो हमने जॉब प्रोफाइल्स बताई वो डायरेक्टली कुछ उसके बाद भी मिलती है, लेकिन हाँ आप अगर अच्छी स्टडीज़ करते हो, आगे आप पोस्ट ग्रेजुएट करते हो, तो आपके पास और ढेर सारे रास्ते ओपन होते हैं। एंड ऑफ कोर्स जब आप उसमें पीएचडी करते हो तो और ढेर सारे ऑप्शन आपके पास आते हैं। बट ये एक अच्छी फील्ड है जिन लोगों को किसमें इंटरेस्ट है, जैसा कि हमने बताया कि अगर आप इन सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट रखना चाहते हैं कि जैसे ये सब्जेक्ट्स हमने बताए कि physiology, ecology, development and cell biology, physiology, तो इसमें इंटरेस्ट आप रखते हो तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छी फील्ड साबित हो सकती है, ठीक है। सो नेक्स्ट अगर आपको किसी भी चीज़ में क्वारी चाहिए, कुछ भी चीज़ें अगर आपको पूछनी है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइए, हम उसके लिए नेक्स्ट वीडियो आपके लिए जरूर लेके आएंगे, ठीक है बच्चों। So thank you so much, हमारे चैनल में इसी तरीके से आप बने रहिए। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.